वेल्कम गाईज आपने होची के साथ माइं गाटन पॉइंट पर आज की वीडियो देहादून में प्लांट्स के एक्जिबिशन लगी है उसके उपर है मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं आज एक्जिबिशन में गई थी और मैंने वहाँ पर क्या क्या देखा है कुछ स्पेश अब बहुत सारे हिल्स के एरिया से बहुत सारे स्टॉल ईकल्स के आते हैं यूक यूझ वराइटी आपको प्लांट्स की मिलती हैं यहां पर वही चीज में देखने के लिए 조금 चिश्न रिकल्द एक तो इस वीडियो में आपको तीन पार्ट नीन दिखाती और पहले मैं आपको स्टॉल बताऊंगी कि वहाँ पर किस किस तरह के स्टॉल लगे हुए है बहुत वराइटी सकुलेंट्स की लगी हुई है बहुत दीपली तो मैं आपको हर एक प्लांट को नहीं दिखा पाऊंगी लेकिन एक रफली आइडिया दूँगी कि आप वो देखेगा जो आप में आइडिया ले पाएंगे वो में ने जो शॉपिंग की है प्लांट्स की आप जानते हैं मेरे पास बहुत ज़्यादा सकुलेंट्स है उसके बाद भी मैं सकुलेंट्स खरीद कर लेकर आई हूँ तो कुछ न कुछ तो स्पेशल बात होगी वो क्या खास बात है वो आप मेरे शॉपिंग से देख पाएंगे कि इस एक्जिबिशन में आपको कौन-कौन से प्लांट्स सकुलेंट्स के मिल रहे हैं तो उस पार को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए मैं आपको दिखाऊंगी सकुलेंट्स की शॉपिंग विद प्राइस साधा तर एक प्राइस का मैं आपको आईडिया दे देती हूँ ताकि आप भी इस वीडियो को देखने से पहले थोड़ा सा अगरे इंटरस्ट आपका बनता है जब मैं किसी लोकल नर्सरी से वो प्लाइस सकुलेंट्स के खरीदती हूँ तो मुझे सो डेड़ सो के बीच में वो प्लाइस अपने नर्सरी पर मिलते हैं देहादून में लेकिन मैं एक्जिबिशन में जब जाती हूँ तो मुझे वो 25 रुपए से लेके 30 रुपए तक एक प्लाइस मिलता है तो इस से सस्ता मुझे नहीं लगता है कि किसी भी नर्सरी पर मिलता होगा कहीं पराविलेबल होगा कोई ओनलाइन कुछ ऐसा नहीं अगर हम ओनलाइन खरीदे भी हैं जिसमें 25 से 30 रुपए तक के बताते हैं तो उसके चार्जिस इतने ज़्यादा होते हैं शीपिंग चार्जिस के हमें वो रेट उससे भी दुगना महंगा पड़ जाता है तो अगर आप देहरदून में रहते हैं तो बेस्ट है कि अभी आपके पास दो दिन हैं अगर देहरदून के आसफास के अरिये में रहते हैं तो भी आप एक दिन के लिए आकर ये प्लांट्स खरीज सकते हैं अगर आपके कोई डिलेटिवस फ्रेंड्स रहते हैं आप नहीं आ पा रहे हैं तो आप वीडियो कॉल करके उन से ये खरीद वा सकते हैं और जब आपका टाइम आए तो आप लेकर जा सकते हैं फिर भी अगर आपको चांस नहीं मिलता है तो हर साल मार्च में ये एक्जिबिशन लगती है देरादून में आप वहाँ आकर चेक कर सकते हैं अगर आप प्लांट्स के शौकीन है तो सभी प्लांट्स यहां पर बहुत चीप रेट पर मिलते हैं इस्पेशली सकुलेंट्स के वराइटी बहुत अच्छी मिलीती है तो मैं हर साल सकुलेंट्स यहां से खरीदती हूँ मैं इस पर एक वीडियो डालने ही वाली थी पिछली बार ये 6-7 मार्च के गरीब थी अब की बार में फर्स्ट मार्च पर मुझे अचानक से पता चला है तो मैं फर्स्ट डे पे जरूर जाती हूँ क्योंकि कुछ खास प्लांट्स होते हैं जो फर्स्ट डे पे सेल आउट हो जाते हैं को मैं लेना चाह रही थी लेकिन 2nd डे पे सस्ते मिलते हैं अज जो मैंने प्लांट्ट खरीदे हैं मुझे महंगे मीले हैं लेकिन कल और परसोंसे बहुत सस्ते बार्सोंस χाहां बेजा आउँए मरन में 35-40 रुपए का लिया है वो मुझको वहाँ पर 25-30 रुपए में मिलेगा तो अगर आप भी ये प्लांट्स खरीदना चाहते हैं तो आप ज़रूर जाकर इस एक्जिबिशन को चैक कीजे और भर कर सकुलेंट्स इस्पेशलि मैं सिर्फ सकुलेंट्स लेकर आई हूँ बाकी प्लांट्स मेरे पास सभी कुछ हैं तो मैं सकुलेंट्स मेरे पास अगर हैं भी तो आप भी फील कर पाएंगे तो हम सकुलेंट्स देखें और इतने सबस्ते में देखें और ना खरीदें वो पॉसیबल नहीं होता है इसपेशली बज़िट बना कर चलती हूं पूरे साल में कि मैं एगजबिशन में जाओंगी और प्लांट सि लेकर आऊंगी, जो प्लांट स आज मेने खरीद है ओपी कम हैं, कल मैं जाने ही पाऊंगी, पर्सों में जाओंगी तो बाकिए पने बचेवे प्लांट सि हरीद कर ल कि पूरी इंदिया के जो टेस्टी फूड है वो यहाँ पर सब के स्टॉल लगते हैं तो आप फ्रेश होने के लिए कुछ खाने पिने के लिए वहाँ पर जा सकते हैं यह नहीं है कि मैं सिर्फ प्लांट्स के लिए थी तो मेरा मेरा फोकस प्लांट्स पर ही रहा है आप एक हलकी इसी सरा सरी नजर डाल सकते हैं कि यहां पर क्या क्या अवेलेबल है लेकिन मैं पहले इनको इसलिए दिखाने में एक नजर के स्टॉल कैसे लगे हैं अगर आप खरीदना चाहते ह हैं आपकी नजर में कुछ आता है तो आप ले सकते हैं बाकि स्कुलेंट्स का जो आइडिया है मैंने तक्रीवें सभी तरह के सब्सक्राइब कुछ बचे हैं जो मैं परसलूंगी मेरे स्कुलेंट्स को देखकर आपको आइडिया हो जाएगा यह वाला सकुलेंट्स दिखिए यह एचिवेडिया राइड एचिवेडिया कितना हुक्सूरत का है देकिन मुझे ही चानिस रुपए में पड़ा है यह जितने भी सकुलेंट इजन दास्कित में आप देख रहे हैं यह सारे 25 पचीस रुपए में हैं । इससे जादा सस्ता क्या मिल सकता है 25 रुपए में आपको बहुत अच्छे ऐसा नहीं है कि बहुत छोटे हैं यह देखने में अभी मैंने करिप से नहीं दिखा पाई बहुत अच्छे हैल्णीप्लांट्स यो 25 रुपए में मिला है आज 25 में मिलने हैं लाज़मी बात है यहां पर पॉद भी मिली हुए बहुत सारी पॉद लख्षी सबसी की समर फ्लावडिंग की बहुत हर चीज यहां पर अवेलेबल थी कोई प्लांट ऐसा नहीं था जो यहां पर हो और वह महगा सभी चीफ प्राइस में मिल रहा है एक नजर आप देखिए का मैं आप दिखानी है यहां हूं में इस ECG का कि देखे अलेगिया कि इस एक्जिबीशिन का सब्सक्राइब के लिए नहीं है यह गार्णिंग टूल्स है जो हर तरह का यहां पर यूनिक गार्णिंग टूल्स अवेलेबल थे और यह दिखेगा अडेनियम हैंकिंग बास्किल भी बहुत अच्छे अच्छी आई हुई थी बहुत पुराने अडेनियम थे और यह जितने नीचे यह सब भी रखे हुए हैं यह सब मुझे 33 रुपए में मिल रहे थे जो मैं बहुत जादा मेरे पास हो गया थे प्लांस तो मैं नहीं ले पाई बाद में मैं ज़रूर इनको लूँगी इस एक्डिविशन को मुझे नहीं लगता मैं एक वीडियो में कंप्लीट आपको दिखा पाऊंगी अगर आप बोलेंगे तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट जरूर बनाऊंगी और एक फुल डिटेल में मैं इसको आपको दिखाऊंगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बनानाज है सब कुछ इस टेम पर आज आज की दिन ये सारे प्लांस 40-40 रूपीज में लेकिन पर्सो जाते टेम पर ये 25 से लेकर 30 रूपय तक आप कोई मिल जाते हैं पर्सो में जाकर बहुत सारे प्लांस उठाने वाली हूँ कुछ ऐसे भी लूगी जो मेरे पास बहुत हैं भी लेकिन इतने चीप रेट में अगर मिलते हैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं उठाने में सब गिलाब रखे हुएते बहुत होस्रत थे हर एक तरह का प्लांट आपको प्लांचू था ये दिक्के पॉर्ट आप देखें बहुत होस्रत लेकिन ये वाले पॉर्ट थोड़े मुझे कोस्ट्र ले लगें हैं बारासो 200 इस तरीके के थी देखने में बहुत हुशुरत थे लिकिन रेट इसके काफी मुझे जाद लगे हैं. देखे आफ यह पर पढ़ यह ऑपज़ हुआ, इस। तरिके से कि मुझे मेहंगे लेकिन बहुत हुशुरत थी, कुम अंप बहुत हो इसके हेंगी भी रख्की हुई थी यह चार देख रहे हैं यह देख रहे हैं यह खुद इस्टॉल पर बता रहा है थे कि आज यह चालिस में है परस हुए 25 से लेके 30 तक रेट में जो भी रेट दे लगा 30 तो मिनिम्म चलता ही है 25 तक भी आ जाते हैं जाते जाते हैं इतनी लंबी एक्डिबिशन में सब कुछ तो आपको नहीं दिखा पाँगी अब मुझे लगता है मुझे सिर्फ आपको वो दिखाना चाहिए जो मैं खरीद कर लेकर आई हूँ आप ही देखेगा यह इतनी सारी मेरी थैली हैं जिसमें मैं सब सक्विलेंट्स लेकर आई हूँ और मैं आपको एक अक्सक्विलेंट्स खोल कर दिखाती हूँ कि इसमें क्या गया है और इसके प्राइस क्या गया है यह वर्तियां है जो मुझे 25 रूपय में मिला है आज मुझे 25 में मिला है कल यह परसों लेने ज प्लांट हैं इसके मेरे बहुत सारे प्लांट से में सिर्फ रेड बता कर चलती हूं क्योंकि मैं अगर इसके नाम बताने लगे हूं तो बहुत जादा लंबा हो जाएगा ये मुझे दो प्लांट से बहुत होसुरत के रेड कलर के चेवरिय के 40-40 रुपय में बढ़े हैं मैंन अब ये देखिएगा बहुत प्यारा बहुत होसुरत के और कितना बड़ा साइज है इसका लेकिन मुझे ये मिला है डेड़ सुरुपय में इसके रेट अगर बाद में बचे रहे जाते हैं 67-30 थे तो भी डेड़ सो से नीचे नहीं आई है क्योंकि सकुलेंट बहुत खुसुरत बहुत बड़ा है तो डेड़ सुरुपय मुझे चीप ही लगा है इसका ये सब 40 रुपय में है 40-40 हैं सब इनके रेट आप देखिए कितने हेल्दी और कितने बड़े प्लांट है और 40 रुपीज में मिल रहे हैं 40 रुपीज में ये अगर आप यहां पर लेंगे लोकल नर्सरी से तो किसी भी सूरत में टेर सो से नीचे नहीं देंगे इस सब मुझे 40-40 रुपय में मिले हैं दिखाती हूं देखेगा अभी बहुत जादा प्लांट से खोलने हैं ये मैंने दो पीस लिए हैं मुझे ये इतना खुशूरत लगा कि मुझे दूसरा पीस लिए बगार नहीं रह पाई ये दो मुझे जैबरा प्लांट जो मिले हैं फिरी में मिले हैं क्योंकि जिस स्टॉल से मैं प्लांट खरीद रही थी हर एक स्टॉल से तक्रीमन आर्ट च्राफ रहे जा रहते तो वो मुझे एक दूसरा और किस्त्ट की तरहिं दे रहेते हैं फिरी में एक तो 40 मूपय प्लांट है नहीं नहीं दूसरा 40 है वह मुझे मिल mache pohan music मैंने एक दो कैक्टस भी लिया है हावर्थिया भी है सभी तरह के प्लांट्स एक दो सप्लांट्स मैंने ऐसे लिये हैं जो मेरे पास पहले से थे लेकिन फिर भी मुझे इतना सस्ते मिल लाते तो मैं रूक नहीं पाई ये जो हैंगिंग बास्किट है ये मुझे मिली है सो रुपे में ये वाला प्लांट मुझे आप देखें कितना खुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष यह सब चालिस चालिस में मिले हैं एच्छुली इनके सही रेट है 25 और 30 जो आप में कल परसों में जाओंगी तो यह सब 25 और 30 के हो चुके होंगे यह देखेगा सारे हेल्दी प्लांट हैं बेबीज भी काफी निकले हुए हैं यह सब अगर आपको 40 रुपए में प्लांट मिलते हैं तो आप खुद ही नहीं छोड़ेंगे आप कैसे छोड़ सकते हैं अभी मैं निकाल रही हूँ उसके बाद में क्लोजली लुक भी आपको ज़रूर दिखाऊंगी थोड़ा में पहले सब ओपन कर लेती हूँ यह देखेगा वाव मुझे देखने में ही इतना अच्छा लग रहा है एक वाव शॉपिंग तो बनती है और अब कमेंट में ज़रूर लिखेगा कि वाव शॉपिंग है या नहीं अब मैं थोड़ा सा आपको क्लोजली इसका एक लुक दे देती हूँ यह देखेगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी है और आपने इसको इंजॉई किया है तो एक सब्सक्रिप्शन तो बनता है मेरे जैनल प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिए और लाइक का बनता जरूर दबाइए तो नेक्स्ट वीडियो तक गाईस बाई स्वेश में सब्सक्राइब तो एक सब्सक्राइब आपको मेरम प्लेखेश moments हुआ में गया हुआ हुआ आव हुआ तριं अबंग्याओ लागल टें उन पाड़ के इख खिचा हुआ हुआ है कर दो कर दो